हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Data Mining के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि आज हम सभी एक डिजिटल वर्ल्ड में जी रहे हैं जहां पर हम में से ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं स्मार्टफोन्स का और स्मार्टफोन्स के अंदर हम यूज़ करते हैं इंटरनेट का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जितना इंपॉर्टेंट ये दोनों चीज़ें हैं, ये स्मार्टफोन हो गया, इंटरनेट हो गया, उतना ही इंपॉर्टेंट आपके लिए जानना भी है कि आखिर ये Data Mining होती क्या है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि Data Mining क्या होती है और कहां पर और क्यों इसका यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों, Data Mining के अंदर यहाँ पर हमारे दो वर्ड्स हैं, पहला है Data और दूसरा है Mining. तो Data का मतलब यानी कि एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो आज के इस टाइम में हमारे इंटरनेट सर्वर पर मौजूद है, हमारे मोबाइल फ़ोन्स में मौजूद है, हमारे कंप्यूटर्स के अंदर मौजूद है, यानी कि ऑल ओवर the world जितनी भी इंफॉर्मेशन है जो कि डिजिटलाइज है, यानी कि हमारे डिजिटल एसेट्स पर है, उसको हम Data कहते हैं। अब अगर हम बात करें, हमारा दूसरा पार्ट है Mining. Mining का मतलब होता है किसी भी चीज़ को एनालाइज करके उसका फिल्ट्रेशन करना। अब फ्रेंड्स, इसको आप एग्जाम्पल के तौर पर ऐसे समझ सकते हैं, मान के चलिए आपने कुछ कोई इन्फॉर्मेशन आपने सर्च की गूगल पर, कोई टॉपिक है जो आपको सर्च करना है। अब यहाँ पर आपकी जो इंटरनेट के सर्वर्स होते हैं उनके ऊपर इतना Data होता है, इतनी इन्फॉर्मेशन उनके अंदर स्टोर्ड होती है कि अगर आप उसको मैन्युअली आप फिल्टर करें, आप उसको निकालने की कोशिश करें कोई भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट कह सकते हैं इन्फॉर्मेशन को, तो आपको उसमें पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स, Data Mining की हेल्प से यहाँ पर आप जब भी कुछ सर्च करते हैं, जो इंटरनेट के हमारे सर्वर्स होते हैं वो यूज़ करते हैं machine learning का और एआई यानी कि Artificial intelligence का। इसकी हेल्प से वो आपको वो पर्टिकुलर टॉपिक को आपको आपकी डिस्प्ले तक पहुंचाते हैं जो आप सर्च करते हैं उस इंफॉर्मेशन में से जो लाखों जीबी या कह सकते हैं टीबी के तादाद में इंटरनेट सर्वर्स पर मौजूद है। फ्रेंड्स, यहाँ पर Data Mining को अगर आप बिजनेस के कह सकते हैं पर्सपेक्टिव से समझने की कोशिश करें तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। आज के इस समय में अगर हम भारत में रह रहे हैं तो यहाँ पर हमारी जो ई कॉमर्स कंपनीज हैं, जैसे कोई फ्लिपकार्ट हो गई, जैसे अमेजोन हो गई, जब भी आप उन साइट्स पर कुछ सर्च करते हैं, कोई भी प्रोडक्ट सर्च करते हैं, तो वहाँ पर आप जो भी सर्च कर रहे हैं वो एक रिकॉर्ड के रूप में उस कंपनी के लिए कहीं ना कहीं एक कह सकते हैं डॉक्यूमेंट हो जाता है। और उसके बाद जब भी नेक्स्ट टाइम आप कुछ सर्च करेंगे तो जो आपने पहले सर्च किया था उससे रिलेटेड डिस्प्ले पर आपको वो वहाँ पर ऑटोमेटिकली डिस्प्ले करता है। यानी कि आपका जो पहले का सर्च Data है जो आपने सर्च किया है उसको वहाँ पर वो यूज़ करता है और उससे रिलेटेड आप फ्यूचर में कुछ भी सर्च करते हैं, कुछ भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, तो वहाँ पर आपकी जो पहले की गई सर्चेज हैं उनको वहाँ पर आपके सामने दिखाया जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर हम बात करें Data Mining की, तो Data Mining सिंपली आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, Data का फिल्ट्रेशन करना, यानी कि कोई भी ऐसी नॉलेज जो आप गेन करना चाहते हैं एक डेटाबेस से, उसको पर्टिकुलर करना, यानी कि उसको स्पेसिफिक करना उस सारे Data में से जो कह सकते हैं कि इंटरनेट पर सर्वर पर मौजूद होता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर हम Data Mining की बात करें तो आज के समय में जितने भी बिजनेसेस रन कर रहे हैं उन सभी के अंदर Data Mining के इस टूल को यूज़ किया जाता है।
उसकी हेल्प के लिए यहाँ पर Artificial intelligence टेक्नोलॉजी को लिया जाता है, उसके लिए यहाँ पर आपकी machine learning टेक्नोलॉजी को लिया जाता है। हम बात करें आज के इस टाइम में आपके जो क्रेडिट कार्ड्स होते हैं, डेबिट कार्ड्स होते हैं, उनका जो Data होता है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि क्योंकि ये जो डेबिट और क्रेडिट कार्ड कंपनीज होती हैं ये देखती हैं कि हमारा जो कस्टमर है वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कहाँ पर किस प्रोडक्ट पर इन्वेस्ट कर रहा है, वो उनके लिए एक Data हो जाता है और वो उस Data को कहीं ना कहीं सेल आउट करके अपना एक प्रॉफिट अर्न करती हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करूंगा आपको समझ में आ गया होगा कि Data Mining क्या होता है, किस तरीके से ये काम करता है। यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।